स्वागती दोस्ता आप सुभी को टिकीर आच यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi K20 या फिर किसी भी Redmi Mobile में यदि आपका यहाँ पे SIM card not inserted problem आपको शो कर रहा है तो उसे आप कैसे fix कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तो कुछी देर पेले मुझे यह problem आ रहा था मुझे यहाँ पर notification बार पे SIM card not inserted मुझे यहाँ पर दिखा रहा था तो उसे मैंने fix कर दिया है आप भी कैसे fix कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 100% guarantee दे रहा हो कि वीडियो के अन तक आपका problem solve हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो आपको जाना है अपने mobile के settings पे ठीक है उसके बाद में आपको यहाँ पे SIM card and mobile network पे आपको जाना है अभी दोस्तों यहाँ पे आपको जो SIM card में problem आ रहा है वो SIM card आप select कर लिजेगा और एक बार अपना SIM card को off कर दीजे आप ठीक है एक बार off कर दीजे SIM card को उसके बाद में यहाँ पे दुबारा से इसे on कर दीजेगा ठीक है कभी कभी दोस्तों यह on off करने के बाद में ही हमारा SIM card काम करने लग जाता है यदि फिर भी काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं prefer network type में जाके यह दिया आपका mobile voltee है तो यहाँ पे prefer voltee जो select हुआ है एक बार दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आपको prefer network type में एक बार prefer 3G क्लिक कर दीजेगा उसके बाद में दुबारा जाके prefer LTE कर दीजे बैक चले आईए उसके बाद में अपना mobile में दोस्तों यहाँ पे network setting reset में भी एक बार चले जाए और दोस्तों यहाँ पे अपना network setting को आप यहाँ से reset कर दीजेगा password भर के ठीक है तो दोस्तों इतना करने के बाद में आपका जो भी problem है sim का वो सारा complete solve हो जाना चाहिए in case नहीं होता है तब दोस्तों आपको एक final solution बताता हूँ final solution जो है वो आ check-up रखके करिएगा आपका सारा application वगेरा कुछ भी delete नहीं होगा ठीक है तो यह आपका final solution है और दोस्तों एक बार जो है आप अपना software भी check कर दीजेगा about phone में जाके यहाँ पर system update आया हुआ है तो इसे आप update कर दीजे क्योंकि कभी-कभी हमारा यहाँ पर SIM का network में SIM में जो